आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि आ, पहले हम क्या लेते हैं, हमारे पास मान लीजिए यहाँ पे बॉम्ब calorimeter है, तो ये हमारे पास क्या है, बॉम्ब calorimeter है, सेम calorimeter, ये हमारा बॉम्ब calorimeter है। ओके, तो इसकी स्पेसिफिक हीट हम मान लेते हैं क्या है, एस है, और वॉल्यूम इसकी भी, वॉल्यूम भी कांस्टेंट होगी। बेसिकली हमें स्पेसिफिक हीट से लेना है, तो स्पेसिफिक हीट हमने मान लिया एस। ये क्या होती है, कांस्टेंट होती है एक पर्टिकुलर calorimeter सेट के लिए। ओके, कितनी एनर्जी क्या करता है, एब्जॉर्ब कर सकता है। तो आ, पहले केस में हमें गिवन है कि अगर हम इसको zero two point five zero two gram अगर बनाना का एक स्लाइस हीट करते हैं तो इतना टेम्परेचर चेंज होता है थ्री पॉइंट जीरो फाइव। ओके, और फिर अगर हम zero point three one six gram of benzoic acid अगर इस calorimeter में डालते हैं तो उसमें जो हमारा अमाउंट चेंज होता है वो कितना होता है, टेम्परेचर का three point two four degree Celsius. Okay, और हमें दे रखा है कि अगर benzoic acid कांस्टेंट वॉल्यूम पे हम हीट करते हैं तो आ, इत, इतनी एनर्जी प्रोड्यूस करता है पर मोल। तो ये कांस्टेंट वॉल्यूम है, इसका मतलब कि डेल यू और हमें कैलोरीमेट्री से भी डेल यू ही मिलता है किसी भी रिएक्शन के लिए। ओके, किसी भी कंबशन रिएक्शन के लिए। तो इसमें हमें बताना है कि अगर वन ट्वेंटी फाइव ग्राम हम बनाना को वन करते हैं तो आ, कितनी एनर्जी प्रोड्यूस होगी। तो यहाँ पे दो तीन चीज़ें जो हमें क्या एज्यूम करनी पड़ेंगी यहाँ से, एज्यूम या फिर हमें मालूम होनी चाहिए मतलब। तो पहली चीज़ तो ये कि स्पेसिफिक कांस्टेंट जो कैलोरीमेट्री सेट के लिए पर्टिकुलर सेट के लिए सेम होगा। तो benzoic एसिड को वन कर रहे हैं हम, आ, तो उसमें जो specific first reaction benzoic acid की बर्निंग प्रोसेस से हम स्पेसिफिक हीट कैलकुलेट कर लेंगे, और फिर Q is equal to basically क्या होता है, एम एस डेल टी। तो एस तो हमें कहाँ से पता चल जाएगा, ये benzoic एसिड वाली रिएक्शन से, ओके, कंबशन रिएक्शन से। और जो डेल टी है वो हमें कहाँ से पता चलेगा, जो फर्स्ट हमें इक्वेशन दे रखी है two point five zero two gram burn करते हैं तो three point zero five degree temperature change होगा, थ्री पॉइंट जीरो फाइव। तो ये क्या रहेगा, सेम रहेगा, बिकॉज टेम्परेचर हमारी इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है, वो वॉल्यूम पे डिपेंड नहीं करेगी, ये मास पे डिपेंड नहीं करेगी, मास वेरी करने से टेम्परेचर वेरी होने लगे ऐसा नहीं होगा। तो वो हमारा क्या होगा, सेम ही होगा। तो बस हमारा मास कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव ग्राम, और क्यू यहाँ से हम हाँ कैलकुलेट कर लेंगे। तो बेसिकली स्पेसिफिक हीट जो है वो उसे कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, आ, पहले तो हम क्यू की वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे। यहाँ पे कितना देखा गया कि पर मोल इतनी एनर्जी रिलीज होती है, तो डेल यू क्या है यहाँ पे, del U is equal to minus three two two seven kilo joule okay two two seven kilo joule ये पर मोल रिलीज होती है इतनी एनर्जी मतलब हम कह सकते हैं कि अगर benzoic एसिड है तो benzoic एसिड है तो benzoic एसिड का पर मोल में इसका मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो molecular weight of benzoic acid is equal to कितना हो जाएगा? तो ये हमारा कितना आता है? 122.12 ग्राम ओके तो ये हमारा होता है मॉलिक्यूलर वेट या फिर हम इसको 122 ग्राम ही भी लिख सकते हैं डायरेक्टली ये हमारा benzoic एसिड का मॉलिक्यूलर वेट होता है। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि अगर 122 gram of benzoic acid burn होता है तो जो हीट प्रोड्यूस होती है वो कितनी होती है? Heat is equal to produced जो जो होती है वो three two two seven kilo joule इतनी एनर्जी प्रोड्यूस होती है। तो यहाँ पे हम निकाल लेते हैं कि हमारे पास कितना अमाउंट के बनता है zero point three one six okay तो zero point three one six अगर ग्राम ऑफ़ बर्न होगा हमारा benzoic एसिड का benzoic एसिड तो ये कितनी हीट प्रोड्यूस करेगा? तो ये हीट प्रोड्यूस करेगा, ये हमारी इक्वल होगी three two two seven divided by one twenty two multiplied by zero point three one six तो यहाँ से हमारी हीट निकल के आएगी is equal to eight point three five kilo joule okay तो इतनी एनर्जी हमारी क्या होगी? रिलीज़ होगी। तो बस अब हमारे पास क्या है? Q is equal to M S del T है। तो यहाँ से हम S की वैल्यू निकाल लेंगे। S क्या होगा हमारा? Q of यहाँ पे हमारा Q eight point three five है ओके और डिवाइडेड बाय मास हमारा कितना था? Zero point three one six और डेल टी हमारा टेम्परेचर कितना चेंज हो रहा था? Three point two four three point two four तो यहाँ से क्या आ जाएगी? स्पेसिफिक हीट आ जाएगी हमारी। ओके ये निकल के आएगी। Eight point one six okay यहाँ पे ये कितनी आएगी हमारी? Kilo calorie per gram kilo calorie specific heat इसकी इतनी ज़्यादा आ गई यार, कैसे हो सकता है ये? किलो जूल है ओके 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 तो ये हमारी कौन सी किलो जूल है बेसिकली तो यहाँ पे हम आ, इसको ओके तो ये हमारा क्या निकल के आएगा यहाँ से? किलो जूल ओके इतनी हमारी क्या होगी? स्पेसिफिक हीट होगी। यहाँ से हम कैलकुलेट कर लेंगे अगर हमारा बनाना कितना अमाउंट हमें गिवन था। बेसिकली ये हमें वन ट्वेंटी फाइव ग्राम ओके तो heat produced in burning of 125 gram of banana, ये हमारा हो जाएगा is equal to M S del T. Okay, तो एम हमारे पास कितना है, 125 gram multiplied by 8.16 multiplied by the temperature change कितना हुआ था 3.05, तो 3.05, तो यहाँ से हमारा निकल के आएगा 3112.46 किलो जूल। ओके, तो इतनी हीट हमारी क्या होगी, प्रोड्यूस होगी 125 ग्राम अगर हमारा बनाना बर्न होगा तो। ओके।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।